मित्रों नमस्कार, मेरा नाम रोशन है और आज मैं फिर आपके बीच उपस्थित हूँ। आज आपसे बहुत ही गंभीर और सरकार और सरकारी जो मशीनरी है उसकी जो असंवेदनशीलता है उसके बारे में चर्चा करनी है। कल सरकार ने राज्यसभा में एक जवाब दिया कि ऑक्सीजन की कमी के कारण इस देश में किसी की मौत नहीं। मित्रों, क्या इस देश का कोई नागरिक, चाहे वो किसी पार्टी का हो, किसी भी दल का हो, किसी भी विचारधारा का हो, क्या वो ये मानने के लिए मान सकता है कि इस देश में किसी के ऑक्सीजन से मौत नहीं हुई? क्या वो इस बात को मानेगा कि जो हॉस्पिटलों के बाहर लोग कतारें लगा के खड़े थे और अंतिम सांसें गिर लेते थे, क्या आप इस बात को मानेंगे कि ऑक्सीजन के सिलेंडर लेके लोग भाग रहे थे? क्या आप इस बात को भी नहीं मानेंगे कि हॉस्पिटल के बाहर लोग तड़प रहे थे कि उनको अगर ऑक्सीजन मिल जाए तो वो बच जाते? कितने ही लोग ऐसे थे कि जो केवल और केवल ऑक्सीजन की कमी के कारण मरे। अगर उन्हें समय पर ऑक्सीजन मिल जाता तो शायद उनकी जान बच जाती। दिल्ली के, दिल्ली का सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है दिल्ली गवर्नमेंट का, Rajiv Gandhi super speciality hospital Tahirpur में, उसमें एक होनहार टीवी का लड़का, टीवी आर्टिस्ट, एक कलाकार था, यंग लड़का, 34-35 साल का, वो हर मिनट ट्वीट करता रहा, मुझे ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, मेरी सांसें उखड़ रही हैं, मुझे कोई ऑक्सीजन दिला दो। एक होनहार कलाकार चला गया। सड़कों पर हमने देखा कि एक महिला जब उसके ऑक्सीजन नहीं मिला तो उसने अपने पति को अपने मुंह से ऑक्सीजन दी, हवा देने की कोशिश नहीं बचा पाई। ऐसे ऐसे हमने ऐसे मन को व्यथित करने वाले दृश्य देखे, टीवी चैनलों पर देखे, ऑक्सीजन के लिए कैसे लोग लंबी लंबी कतारों में बैठ लगे हुए थे कि उनका सिलेंडर रिफिल हो जाए। तमाम गुरुद्वारों में, मंदिरों में इसकी व्यवस्था की गई कि लोगों को ऑक्सीजन मिल जाए। और आज सरकार कह रही है कि ऑक्सीजन से कोई नहीं मरा। दिल्ली में गोल्डन जयपुर हॉस्पिटल, जहां 21 लोगों की मौत हुई और वो हॉस्पिटल चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि हॉस्पिटल में ऑक्सीजन नहीं है, हमारे लोग मर गए। ऐसे ही साउथ दिल्ली का हॉस्पिटल उसके सीएमडी लगातार चिल्ला रहे थे, रो रहे थे, लिटरली रो रहे थे कि मुझे ऑक्सीजन नहीं मिला और वहाँ 20 लोगों की मौत हुई। सर गंगाराम हॉस्पिटल में ऑक्सीजन से लोगों की मौत हुई, हालाँकि बाद में वो मुकर गया। बाद में उन्होंने स्पष्टीकरण दे दिया कि हमारे यहाँ ऑक्सीजन की कमी नहीं। देश के हर कोने से, और यही कारण था कि हमारे देश में जो कोरोना की सेकंड वेव आई थी उसमें मरने वालों की संख्या बहुत बढ़ गई। अगर मैं आपको एक आंकड़ा दिखाता हूं, इसमें कहा गया है कि दूसरी वेव में जो दूसरी दूसरी लहर है, उस लहर में केवल हम अप्रैल, मई और जून की बात करें 2021 की, तो अप्रैल में 45,800, मई में 1,20,770 और जून में 69,354 इतने लोग मरे। अब हम इसको कंपेयर करें पिछले साल से 2020 से, तो 2020 अप्रैल में दस हज़ार उनतीस लोग मरे थे, मई में चालीस चार हज़ार छिहत्तर लोग मरे थे और जून में ग्यारह हज़ार छः सौ तैंतीस लोग मरे थे। ये पिछले साल की हम बात करें जब लॉकडाउन लगा था, लॉकडाउन मार्च में लगा था, तो अप्रैल मई जून का अगर हम देखें तो लॉकडाउन के कारण मौतें नहीं हुई, केवल जो हाईएस्ट लेवल गया था मई में वो ग्यारह हज़ार छः सौ तिहत्तर गया था। यानी पूरे हम साल भर का लगाएं पिछले साल का तो लगभग लगभग एक लाख लोग मरे थे। लेकिन हम इस साल का देखें 2021 का, जब ये दूसरी लहर आई थी तो उसमें आप देखिए कि अप्रैल में, क्योंकि उसकी जो शुरुआत अप्रैल से ही हुई थी, अप्रैल में पैंतालीस हज़ार आठ सौ बासठ लोग मरे, मई में एक लाख बीस हज़ार सात सौ सत्तर लोग मरे और जून में sixty nine thousand three hundred fifty four लोग मरे। तो क्या मित्रों, ये जो सरकार कह रही है कि ऑक्सीजन से नहीं मरे, देखिए इन्होंने जो जवाब दिया है हमारे हेल्थ मिनिस्टर ने राज्यसभा में, उन्होंने कहा है, उन्होंने तमाम उनसे पूछा गया था कि ऑक्सीजन की क्या स्थिति रही और क्या हम आ, सप्लाई की क्या स्थिति रही, तो उन्होंने तमाम एक बहुत लंबा चौड़ा लिखित जवाब दिया और उस जवाब में उन्होंने बताया कि हमने कैसे कैसे ऑक्सीजन की व्यवस्था की। पहले पाँच हज़ार करीबन पाँच हज़ार मीट्रिक टन हमारे देश में उत्पादन होता था, जिसको ऑक्सीजन की जब कमी हुई तो कैसे उसे बढ़ाया गया और फिर दस हज़ार मीट्रिक टन तक हो गया। तो आप अपनी तारीफ तो कर रहे हैं, लेकिन जब आपसे पूछा गया कि क्या इनसे मौत हुई तो आपने क्या लिखा? Detailed guideline for reporting of death has been issued by the Union Health Minister to all state UTs accordingly. All states UTs report cases and death to the Union Health Minister on the regular basis. However, states have at time report reported backlog death in case of late reporting from hospitals and district. But no such reports of patient dying due to shortage of oxygen and lack of hospital facilities in the country have been received by the ministry from the state government. कितनी दुखद की बात है, कितना अफसोसजनक बात है कि राज्य सरकारें केंद्र सरकार को भेज रही हैं कि हॉस्पिटल की कमी के कारण और ऑक्सीजन की कमी के कारण कोई पेशेंट नहीं मरा। सारी दुनिया जानती है, सरकार जानती है, मुख्यमंत्री रो रहे थे कि हॉस्पिटलों में बिस्तर नहीं है, सरकार को टेम्पोररी हॉस्पिटल बनाने पड़े, टेंट लगाने पड़े, जो सरकारी बिल्डिंगें थी, स्कूल थे, उनको हॉस्पिटल में कन्वर्ट करना पड़ा। और आप कह रहे हैं कि हॉस्पिटल की कमी नहीं थी, आप कह रहे हैं कि ऑक्सीजन से कोई नहीं मरा। कमाल है इस देश और कमाल है इस देश के सिस्टम। और झूठ बोलने की भी कोई हद होती है। इतने केस आ रहे हैं जिनमें जो कोरोना से मरे उनकी रिपोर्टिंग कोरोना के तौर पे नहीं हो रही है। उनके लिखा जा रहा है कि heart attack, lungs fail, post Covid complication. ये पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन क्या होता है? ये कोविड से मरा ना, कोविड नहीं होता तो उसके साथ कॉम्प्लिकेशन क्यों होती? और उनके कारण उन्हें जो कोविड के मरने के कारण उनके जो फैसिलिटी मिल सकती थी वो नहीं मिल रही। तो केवल आप इसलिए उनको फैसिलिटी नहीं देना चाहते हैं कि वो कोविड से मरे और सरकार को उनको मुआवजा देना पड़ेगा, उनको सरकारी नौकरी देनी पड़ेगी या प्राइवेट नौकरी देनी पड़ेगी। ये कितना दुर्भाग्य है कि हम सच्चाई से मुंह मोड़ रहे हैं। जिस समय लोग मरे उस समय कहा गया अगर दस लोग मरे तो उनकी रिपोर्टिंग पांच की हुई। चार लाख की जो रिपोर्टिंग हुई है हमारे देश में, जो सेकेंड वेव में अभी तक जो कोरोना से मरे हैं वो चार लाख चौदह हजार लोग मरे, जबकि सच्चाई है कि डबल मरे हैं। ऐसे लोग मरे हैं जिनकी रिपोर्टिंग नहीं हो पाई है, जो लोग हॉस्पिटल नहीं गए, जो सीधे शमशान घाट चले गए। अगर उनसे आंकड़े एक एकत्रित किए जाए शमशान घाटों से या कब्रिस्तान से या तो आपको असल पता लगेगा कि कितने लोग कोरोना से मरे हैं। लेकिन आपने बड़ी आसानी से कह दिया कि ऑक्सीजन से कोई नहीं मरा। तो जितने लोग तड़प रहे थे वो झूठ तड़प रहे थे। क्या वो किसी फिल्म की शूटिंग कर रहे थे? क्या उन्हें कहा गया, उनको पैसा दिया गया था कि आप रो चिल्लाओ और आप जान दे दो, आपके परिवार के लोग कोई मर जाए और हमारी शूटिंग पूरी हो जाए? ये संभव नहीं है मित्रों। सरकार को संवेदनशील बनना पड़ेगा, मंत्रियों को संवेदनशील बनना पड़ेगा। और जब राज्य सरकारों ने आपको रिपोर्ट दी थी केंद्र सरकार को, तो आपने उन्हें वापस ये जवाब क्यों नहीं भेजा कि कल तक तो आप रो रहे थे, दिल्ली की हम बात करें। दिल्ली में मुख्यमंत्री केजरीवाल रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे कि हमारे पास बेड नहीं है, हमारे पास ऑक्सीजन नहीं है, और उन्होंने इतना चिल्लाया चिल्लाना, उनकी पूरी सरकार, उनका जो मनीष सिसोदिया, कितनी बदतमीजी से उन्होंने बात की थी, मोदी को गाली दे रहे थे। मोदी को आप गाली दीजिए, खूब गाली दीजिए, लेकिन आपके एंड पे क्या हुआ इसको आप भी तो आपको जवाब देना पड़ेगा। अगर आपके पास ऑक्सीजन की कमी थी तो आपने रिपोर्ट क्यों नहीं की, और जब आपके पास ऑक्सीजन आई तो आपने उसको हवा में खोला। तो आपने मासूम लोगों की जान, आप तो मासूम लोगों के हत्यारे हो। कि जितना गवर्नमेंट सिस्टम है वो इन चार लाख लोगों की हत्याओं का दोषी है। ये हत्यारे हैं। ये चार लाख लोग बच सकते थे अगर इनको सही समय पे हॉस्पिटल मिल जाते, सही समय पे ऑक्सीजन मिल जाता, सही समय पे दवाइयाँ मिल जाती तो ये बच जाते। रेमडेसिविर नहीं मिला लोगों को, ब्लैक में चालीस चालीस पैंतालीस पैंतालीस हजार रुपए का इंजेक्शन लेना पड़ा, जिसकी इंजेक्शन की कीमत सात सौ आठ सौ रुपये, उसको चालीस हजार में खरीदना पड़ा, और वो भी गिड़गिड़ा के ब्लैक करके, ब्लैक में उन, उनको मिला, बड़ी मुश्किल से मिला। और आप आसानी से कहते हैं कि ये ऑक्सीजन से कोई नहीं मरा, पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन से मरे, हार्ट अटैक से मरे। संवेदनशील बनना पड़ेगा सरकार, चाहे वो केंद्र की सरकार हो चाहे राज्यों की सरकार हो, संवेदनशील बनना पड़ेगा। और ये जो ब्यूरोक्रेट है जो अंग्रेजी लिखते हैं, गोल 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 अंग्रेजी जलेबी की तरह घुमाते हैं मीठे मीठे, इनको सुधारना पड़ेगा, क्योंकि इनकी जो लच्छेदार भाषा है, इस भाषा में पॉलिटिकल लोग फंस जाते हैं। मंत्री कह रहा है, हेल्थ मिनिस्टर कह रहा है हम लोगों से मरे, और लेकिन जो आपका सेक्रेटरी भेज रहा है वो कह रहा है ऑक्सीजन से नहीं मरे, तो उसको लटकाना चाहिए। झूठ कैसे कह रहे हैं? संवेदनशील बनना पड़ेगा, देश की जनता के प्रति संवेदनशील बनना पड़ेगा।
तीसरी लहर आने वाली है, बहुत भयानक आने वाली है, इसके लिए हमें बचना होगा और उसकी तैयारियां अभी से करनी होगी। हॉस्पिटलों के इंतजाम करने होंगे, ऑक्सीजन का इंतजाम करना होगा। जो टेम्प्रेरी हॉस्पिटल बनाने आपको पहले बनाने होंगे, तोड़ने नहीं होंगे। जैसे आपने फर्स्ट फेज में जब से फर्स्ट फेज गया आपने टेम्प्रेरी हॉस्पिटल तोड़ दिए, उनको तोड़िए मत, बनाइए उनको, रहने दीजिए, क्योंकि तीसरी लहर जो आ रही है वो पानी के जरिए आएगी। इसलिए आपको वो इंतजाम करना है कि जो पानी में कीटाणु ना हो, गर्म पानी उबाल के पीना है। इसलिए मित्रों बच के रहिए, ये बहुत खतरनाक बीमारी है। मास्क लगाइए, भीड़ में मत जाइए। सरोजिनी नगर जैसे मार्केट में भीड़ हो रही, पागलों की तरह लोग वहाँ घूम रहे हैं, पता नहीं कैसे खरीद, जिंदा रहेंगे तभी तो खरीदेंगे, तभी आप पहनेंगे। तो अभी आप पहले जिंदा रहिए, अपना ध्यान रखिए और हर चीज़ सरकार पर मत थोपिए। सरकार ने तो कह दिया कि ऑक्सीजन से कोई नहीं मरा, आपको खुद अपना इंतजाम करना हो। तो आज इतना ही। इस संवेदनशील के साथ आप सब लोग संवेदनशील बने। इसके लिए मैं आपसे विदा लेता हूँ, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।